जी तो दोस्तों आप करोना रिलीव टाइगर फोर्स को किस तरह जोईन कर सकते हैं मैं आज आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताने वाला हूँ मेरे साथ रहिएगा ओपन कर लें सिटिजन पॉर्टल को उपन कर लेंगे तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस आ जाएगा वेलकम टू सिटिजन पॉर्टल पाकिस्तान गेट स्टार्टर पे क्लिक कर दे जी तो दोस्तों ये कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा आपने कुछ नहीं करना अगर आप फर्स्ट टाइम इसको उपन कर रहे हैं तो आपने थोड़ा सा यहां से पकड़ कर उपर करेंगे तो यहां लिखा हुआ है डोंट हैब अन अकाउंट रिजिस्टर रिजिस्टर वाला रेड कलर का बटन है उस पर आपने क्लिक कर देना है यहां से पूछेगा आपसे पाकिस्तानी शहरी है बेरिवने मुल्क पाकिस्तानी है या गयर मुल्की है मैं क्यूंकि पाकिस्तानी हूँ इसलिए मैं पाकिस्तानी शहरी क्लिक करूँगा अब वो आपसे पूछेंगे कि आपका मुबाइल नमबर क्या है तो आपने सिफर नहीं लगाना तीन से शुरू करना है अपना मुबाइल नमबर लिखने के बाद आपने कंटीनू पे क्लिक कर देना है हम आपके साथ किसी भी मुवासलात के लिए इस नमबर को इस्तमाल करेंगे शुक्रिया आपने ओके पे क्लिक कर देना है और दूसरा स्टेप जो होगा अपना फुल नेम लिखना है जो आपके शनाहति कार्ड पे है तो आपने यहां मुकमल नाम लिख देना है अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे डेट और बर्थ यहां से स्लेक्ट कर लेनी है आपने और नेस्ट पे क्लिक कर देना है यूजर नेम यहां आपने लिख लेना है देखे यूजर नेम में अगर वो मिस्टेक आपको कहते हैं आपको कहते हैं कि आपको यूजर नेम नहीं सही आपने यूजर नेम के आगे इस तरह के कोई भी नंबर आप लिख सकते हैं जैसे मैंने TAUSEEF9694 लिखा है इसी तरह आप कोई भी नमेरिक वर्ड या लिख कर करेंगे तो आपका जो है वो हो जाएगा ठीक है न यूजर नेम का मसला नहीं आएगा अपनी यमेल लिख देना है दूसरे step पे तीसरे step पे अपनी password लिख देने है यहाँ जो आपको easily याद रहे उसी password को दुबारा से confirm कर देना है आपने ताकि आपको याद रहे और पता चल जा है के भी आपनी password सही लिखा है और क्या लिखा है पास्वर लिखने के बाद, इमेल लिखने के बाद, यूजर नेम लिखने के बाद आपने next कर देना है जी, यहाँ अब आपने अपना शनाहतिकार नमबर लिखना है सबसे उपर शनातिकर हमने लिख लिए है शनातिकर लिखने के बाद आपने नीचे अपने सुबे का नाम लिखना है सुबा पंजाब से हों मैं पंजाब सेलेक्ट कर लूँगा district फैसलाबाद तहसील मेरी फैसलाबाद city है address यहाँ आपने अपना address लिख देना है ठीक है अब यहां सारा कुछ लिखने के बाद अपना ID का नंबर अपना सूबा अपना जिला अपनी तहसील और पता अड्रेस जो लिखने के बाद आपने finish पे क्लिक कर देना है Finish पे क्लिक कर देंगे आपकी application पे registration हो जाएगी इसी के अंदर ही Corona Leaf Tiger Force का option on कर दिया जाएगा जिसके जरीए आप Corona Leaf Tiger Force का हिसा बन सकेंगे